हेलो एवरीवन, मैं आज यहाँ पर आपके सामने मैजिशियन बन के आपको एक छोटा सा MAgic दिखाने वाला हूँ। अब आप बोलोगे सर आज आप मैजिशियन बन गए, हमको एरर एंड मेजरमेंट पढ़ाने के लिए आप सब्जी बेचने वाले बन गए थे और कल कंस्ट्रेन मोशन पढ़ाने के लिए आप गुंडे बन गए थे। अरे भैया, मैं आप लोगों को सारी चीजों को आसान से आसान तरीके से समझाने के लिए कुछ भी बन सकता हूं और कितनी भी मेहनत कर सकता हूं। जैसे मैं आपके लिए sms series लेके आया हूं, शॉर्ट में सब कुछ, पूरे 40 चैप्टर्स का शॉर्ट में वीडियोस आपको मिलेंगे जिसमें आप रिवाइज कर सकते हो सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को। अगर आपको इसके अलावा भी मुझसे कुछ और हेल्प चाहिए, आप मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा, मैं आपको वो वीडियो जरूर बना के दूंगा। चलो, तो आज मैं एक छोटा सा MAgic दिखाने वाला हूं कि क्या ये मेरे finger tip में बैलेंस हो सकता है। ये कार्डबोर्ड का मैंने बनाया है, सिंपल सा शेप है, ठीक है। तो इसको क्या फिंगर में बैलेंस्ड हो सकता है? गिर गया ये। अभी मैं इसको फिंगर में बिल्कुल भी बैलेंस नहीं कर पा रहा हूं। You can see, ऐसे पकड़ा हुआ है मैंने, जैसे छोड़ूंगा गिर जा रहा है। तो क्या इसको फिंगर में बैलेंस करना पॉसिबल है? आप बोलोगे नहीं सर, इट्स इम्पॉसिबल। इम्पॉसिबल को पॉसिबल बनाना है। अब मैं इसमें बेल्ट लटका देता हूं। ये बेल्ट नाच धन्नो नाच वाली एकदम you know belt है आपकी, लेदर की भारी बेल्ट है। इसको, इस बेल्ट को मैं इसमें ऐसे फंसा दे रहा हूं। You can see, ऐसे मैंने इसमें फंसा दिया। अब मैं इस पूरे के पूरे बेल्ट को और इस ऑब्जेक्ट को अपने finger tip में बैलेंस करने वाला हूं। ये तो गिर जाना चाहिए और नहीं गिरा तो जादू हो जाएगा। Let's see, सी मेरे फिंगर पे कुछ भी नहीं लगा हुआ है। You can just see, मेरे फिंगर पे कुछ भी नहीं लगा हुआ है और ये पूरी की पूरी बेल्ट और ये पूरा का पूरा ऑब्जेक्ट बैलेंस्ड हो गया। You can just see, पूरा हवा में है, पूरा का पूरा ऑब्जेक्ट हवा में है। You can just see this. तो ये कैसे हुआ सर, इसका रीजन बताओ सर, ये MAgic कैसे हुआ? क्या ये आप लोग भी कर सकते हो? बिल्कुल कर सकते हो, इस शेप का बना करके। इस पूरे का रीजन जानने के लिए चलो जल्दी से क्लासरूम में चलते हैं, आइए। तो देखो सभी कोई, इस MAgic का सिंपल सा रीजन है centre of mass, C O M, centre of mass. Sir कैसे? सिंपल सा, अगर आपने सेंटर ऑफ मास का कॉन्सेप्ट पढ़ा है तो वो आप अप्लाई करो। जो आपने देखा होगा इस शेप को, जब मैंने इसको ऐसे लटकाया हुआ था तो ये बेल्ट जो थी वो इस तरीके से ऐसे टेढ़ी हो गई थी और ये जो शेप था वो भी थोड़ा टेढ़ा हो गया था। और अगर मैं आपको इस शेप की बात बताऊं तो ये शेप भी ऐसे कर्व्ड है, यहां से ऐसे कर्व्ड है, यहां से ऐसे स्ट्रेट है और यहां से पूरा ऐसे टर्न है नीचे। तो इससे क्या होता है, यहां पर देखो इस शेप के कारण ये तो सीधा हो गया, तो जब आपने यहां से फिंगर में इसको रखा तो फिंगर ने इसके ऊपर ऊपर डायरेक्शन में फोर्स लगाया, नॉर्मल एग्जैक्टली ऊपर लगाया। बट ये बेल्ट, ये पूरा शेप ऐसे टेढ़ा हो गया तो बेल्ट इसमें ऐसे टेढ़ी हुई। You can just see, जब बेल्ट लटकी हुई थी तो वो एकदम ऐसे स्ट्रेट नीचे नहीं थी, वो ऐसे टेढ़ी थी। तो थोड़ी बेल्ट इस पॉइंट के, इस ये वाले लाइन के थोड़ी उधर थी तो थोड़ी इधर है कि नहीं? You can just see, ये जो मैंने येलो वाली लाइन बनाई है, इस पॉइंट में, इस येलो वाली लाइन के पॉइंट में आपने नॉर्मल फोर्स ऊपर लगाया है। इसके बेल्ट जितनी इधर है उतनी बेल्ट उधर भी है। You know, यहां से ऐसे पूरी नीचे जा रखी है जो पूरी इमेज में नहीं आई। तो सेंटर ऑफ मास इधर की बेल्ट का और इधर की बेल्ट का पूरा मिला के इस लाइन पे आ गया कहीं पर बीच में। जब आपने बेल्ट नहीं लगाई थी तब तो इस खाली पिंक वाले पार्ट का सेंटर ऑफ मास यहां था और आप फोर्स यहां लगा रहे थे, तो धरती माता इसको नीचे खींच रही थी और आप इसको नहीं रोक पाए थे।
Are you getting my point? तो जब सिर्फ इसको मैं बैलेंस करना चाह रहा था तो नहीं हो रहा था ये, क्योंकि इसका सेंटर ऑफ मास कहीं यहां पर है। बट जब मैंने बेल्ट लटका दी तो बेल्ट और ये मिल करके इसका सेंटर ऑफ मास जस्ट इस पॉइंट के नीचे आ गया, तो धरती माता नीचे फोर्स लगाई, मैंने ऊपर फोर्स लगाया और ये बैलेंस्ड हो गया। कैसा लगा आपको ये? अच्छा लगा? लोगों के साथ शेयर करो, अपने सारे फ्रेंड्स लोगों के साथ शेयर करो ये MAgic को। ऐसे और बहुत सारे छोटे-छोटे वीडियोस मैं आपके लिए लेके आते रहूंगा। प्लस शॉर्ट में सब कुछ, sms series भी आपकी चालू है, तो जा करके जरूर देखें अगर आप IIT-JEE या NEET की तैयारी कर रहे हैं तो। शॉर्ट में आपके सारे चैप्टर रिवाइज हो जाएंगे और आपके अंदर का जो डर है चैप्टर्स को लेकर के वो बिल्कुल हट जाएगा। फिर मिलूंगा आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए हंसते रहो, मुस्कुराते रहो और देखते रहो Sourabh Sir की क्लास। जय हिंद, बाय बाय, टेक केयर।